दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के सबसे खतरनाक जहरीले पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे अगर आप गलती से भी छू देते हैं तो यह पौधा आपको आत्महत्या करने पर मजबूर कर देगा। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इस धरती पर कई अनोखे और रहस्यमयी पेड़ पौधे पाए जाते हैं। हरियाली के लिए लोग पेड़ पौधे को लगाते हैं और जैसा कि आप लोग जानते हैं, पौधे पर्यावरण के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं। मानव जीवन का अस्तित्व भी इन्हीं पेड़ पौधों की वजह से है। लेकिन इस दुनिया में कई बेहद ही जहरीले और खतरनाक पौधे भी पाए जाते हैं, जो किसी भी पल जान ले सकते हैं। आज हम आपको एक ऐसे ही खतरनाक और जहरीले पौधे के बारे में बताएँगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, सो वीडियो को लाइक कर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना। हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि दुनिया के सबसे जहरीले पौधे का नाम जिम्पई जिम्पई है, जो बेहद ही जहरीला पौधा है। लेकिन यह पौधा दिखने में बिल्कुल एक सामान्य पौधे की तरह दिखता है। इस पौधे को छूने से किसी गर्म एसिड से जलने वाली बिजली के झटके का एहसास होता है। बताया जाता है कि इसका डंक इतना भयानक और दर्दनाक होता है कि इंसान तड़प तड़प कर खुदकुशी करने के लिए मजबूर हो जाता है। इसी वजह से इस पौधे को सुसाइड प्लांट कहा जाता है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि वैज्ञानिक मरीना हेल ने इस पौधे के बारे में विस्तार से बताया है। एक बार वह ऑस्ट्रेलिया के वर्षावनों में रिसर्च करने गई थी। वह जानती थी कि जंगल में कई खतरनाक पेड़ पौधे भी पाए जाते हैं और इससे बचने के लिए वह अपने हाथों में वेल्डिंग ग्लव्स और बॉडी सूट पहन रखा था। रिसर्च के दौरान वह एक नए पौधे के संपर्क में आई। वेल्डिंग ग्लास के साथ भी इस पौधे का स्टडी करना उन पे भारी पड़ गया। उनका कहना है कि जब मैंने इस पौधे को छुआ तो मुझे एसिड और बिजली का झटका लगने का एहसास हुआ, जिसके बाद वह अस्पताल पहुँची। तब तक उनका पूरा शरीर लाल हो चुका था और वह जलन से चीख रही थी। जिम्पई जिम्पई के असर को कम करने के लिए उन्हें काफ़ी लंबे समय तक अस्पताल में रहना पड़ा और दवाइयों का सेवन भी करना पड़ा। उन्होंने डिस्कवरी को एक इंटरव्यू दिया था, जिसमें उन्होंने बताया बिजली का झटका और शरीर पर एसिड डालने जैसा दर्द था। तो दोस्तों, जिम्पई जिम्पई को दुनिया का सबसे जहरीले डंक वाला पौधा माना जाता है। रिपोर्ट में बताया जाता है कि दूसरे विश्व युद्ध के समय इसकी वजह से कई सेना के अधिकारी इसके शिकार हुए। इसके साथ ही कईयों ने दर्द से तड़पकर खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली थी। जो लोग इससे जिंदा रह गए वह कई सालों तक परेशान रहे, जिसके बाद लोगों का इस पौधे पर ध्यान गया और इस पौधे का नाम सुसाइड प्लांट रख दिया गया। इस पौधे का बायोलॉजिकल नाम डेड्रोकनाइड मोमोइडस है। यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी रेन फॉरेस्ट में पाया जाता है। इसका कॉमन नेम जिम्पई जिम्पई है। हालांकि इस पौधे को कई और नामों से भी जाना जाता है। Suicide plant, gympie gympie, stinger, stinging brush, moonlighter जैसे नामों से भी पुकारा जाता है। ऑस्ट्रेलिया के अलावा यह कई और देशों में भी पाया जाता है। इस पौधे की लंबाई तीन से पंद्रह फीट तक होती है और यह पौधा कांटों से भरा हुआ होता है। जब कोई भी व्यक्ति इस पौधे के पास जाता है तो इस पौधे का कांटा उस व्यक्ति के शरीर में चुभ जाता है और यह पौधा न्यूरोटॉक्सिन जैसा जहर उस व्यक्ति के शरीर में छोड़ देता है, जिसका सीधा असर उस व्यक्ति के नर्वस सिस्टम पर पड़ता है और उसकी हालत खराब हो जाती है। फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। क्या आपने कभी इस पौधे के बारे में सुना था, देखा था? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।